हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल और टेस्टी white mutton biryani. ये रेसिपी बनाना बहुत ही सिंपल है और खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है साढ़े सात सौ ग्राम mutton. mutton को हमने कर लेना है मैरिनेट। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक से डेढ़ चम्मच बिल्कुल अच्छे से भर कर आपने लेना है अदरक लहसुन का पेस्ट। आठ से दस मिर्चें जितनी तेज़ हैं उस हिसाब से आप कम ज़्यादा ऐड कर लें। मुट्ठी भरकर हरा धनिया ऐड कर लेंगे और पुदीना खूब सारा ऐड कर लिया है, आप चाहें तो चॉप करके ऐड कर सकते हैं। आधा कप भरकर ऐड किया है गाढ़ा दही, इससे ग्रेवी अच्छी फॉर्म होती है। कुछ स्पाइसेस, तो एक चम्मच भर के बिरयानी मसाला लिया है मैंने सुहाना का, आधा चम्मच भर के ज़ीरा पाउडर लिया है, नमक ऐड कर लेंगे एक टीस्पून भर के, और आधा चम्मच ऐड किया है काली मिर्च। आप चाहें तो सफ़ेद मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हैं। नींबू ऐड करना ऑप्शनल है, अगर दही बहुत ज़्यादा खट्टा है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं, पर नींबू ऐड करने से चटपटी सी बन के तैयार होती है और ज़्यादा अगर स्पाइसी हो गया है तो उसमें बैलेंस भी हो जाता है। बीज हटा लें। फिर यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा kevera essence या बिरयानी एसेंस, और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। इसको आप चाहें तो एक से दो घंटा मैरिनेट कर सकते हैं। वैसे mutton को जितना ज़्यादा आप मैरिनेट करेंगे उतना ही वो फ्लेवरफुल बन के तैयार होगा और उतना ही वो टेंडर भी होगा। तो बस इसको बहुत अच्छे से मैं यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ। इसमें कोई कच्चे पपीते की ज़रूरत नहीं है। इसको हम साइड में रख देते हैं। मैंने आधा घंटा मैरिनेट किया था इसको। प्रेशर कुकर में मैंने बनाया है क्योंकि काम जल्दी हो जाता है। आप चाहे तो पतीले में बना सकते हैं। इसमें ऐड कर देंगे आधा कप oil, दो तेज़ पत्ता, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, हरी इलायची, बादियान, और इसको अच्छे से आपने गर्म कर लेना है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चार से पाँच स्मॉल टू मीडियम प्याज। प्याज को स्लाइस करके ऐड कर लें और इसको हमने बस थोड़ा सा गोल्डन कर लेना है। बहुत ज़्यादा ब्राउन करने से बिरयानी का कलर जो है वो काफ़ी हद तक चेंज हो जाएगा। हम यहाँ पे white biryani बना रहे हैं। तो यहाँ देखिए हल्का सा इस तरह से ये ट्रांसपेरेंट सा हो गया है और लाइट गोल्डन ब्राउन होने के पहले पहले ही मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है ये mutton. गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर ले ताकि प्याज जो है वो बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाए, मिक्स हो जाए सॉरी, mutton के साथ में। तो बस गैस का फ्लेम मीडियम रख के कुछ देर हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पे इसी टाइम मैं थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लूँगी क्योंकि हमने mutton को कुक कर लेना है। दही अपना पानी रिलीज़ कर लेंगे, mutton भी, लेकिन ये थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे तो ये जले नहीं नीचे, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसको प्रेशर कुक कर लेते हैं। तो प्रेशर कुकर का लिड कवर कर लेंगे। हाई फ्लेम पर एक विसल लगाना है और लो फ्लेम पर मैंने पंद्रह मिनट छोड़ दिया था क्योंकि ये कुर्बानी का गोश्त था तो गलने के लिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेगा।
बस अभी यहाँ पे दूसरी तरफ चावलों के लिए खुला पानी उबलने के लिए रख दिया है। इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच नमक, एक चम्मच ऐड किया मैंने oil, आप चाहें तो देसी घी भी ऐड कर सकते हैं। दो से तीन फीकी वाली हरी मिर्चें चीरा लगा के ऐड कर ले, थोड़ा सा पुदीना का पत्ता, थोड़ा सा नींबू और खड़े मसाले ऐड कर लिए हैं, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, हरी इलायची और बादियान, साथ में थोड़ा सा kevera essence. बस इसको अच्छे से उबाला आ जाए तो इसमें मैंने आधा किलो चावल ऐड कर लिया है। चावल मैंने लिया था एक्स्ट्रा लॉन्ग ग्रेन दावत का बासमती और इसको अच्छे से मैंने भिगो कर कम से कम आधा पौना घंटा छोड़ दिया था। जितना ज़्यादा भिगोएंगे उतने अच्छे से वो कुक होगा। बॉयल आ जाए अच्छे से तो पाँच मिनट के लिए, पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक कर लें। ग्रेन्स अच्छे से लॉन्ग हो गए हैं, इसके अंदर कोई भी अंदर कनी नहीं रह गई है। तो बस ये तैयार हो गया है। पूरा पानी आपने ड्रेन कर लेना है और इसको एक प्लेट पर फैलाकर साइड में रख देते हैं। अब यहाँ देखिए mutton टेंडर हो गया है, इसका पूरा प्रेशर जा चुका था तो मैंने इसको खोल लिया है। आप देख सकते हैं oil ऊपर सरफेस आउट हो गया है। मैंने दस काजू लिया था, काजू को अच्छे से आपने ग्राइंड कर लेना है। आप चाहें तो थोड़ी मलाई भी ऐड कर सकते हैं दूध की, दूध ऐड करके ही ग्राइंड किया था मैंने और वो मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। फ्लेम मैंने यहाँ पे अभी ऑन कर लिया है और ऊपर से चावल जो हमने बॉईल कर लिया था वो सारा हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। साथ में इसके ऊपर हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, चावलों का ही पानी जो रह गया था वो मैंने ऐड किया है पाव कप, और उसको गार्निश कर लेते हैं। थोड़ा सा देसी घी मैंने यहाँ पे ऐड किया था। इसमें मैंने तला हुआ प्याज वगैरह ऐड नहीं किया है, आप चाहें तो तला हुआ प्याज, फूड कलर वगैरह ऐड कर सकते हैं। कवर कर लें और एक विसल आने के पहले पहले गैस का फ्लेम आपने ऑफ़ कर लेना है। पूरा ठंडा हो जाए उसके बाद आपने खोल लेना है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी बिरयानी बन के तैयार हो गई है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसको बनाने में मैक्सिमम आपको आधा घंटे का टाइम लगेगा क्योंकि हमने कुकर में बनाया है तो बहुत जल्दी भी बन के तैयार हो जाती है। तो बस तैयार है सफ़ेद biryani, simple and easy recipe. इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका एक एक दाना खिला हुआ है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो bakrid के गोश्त के साथ ज़रूर ट्राई करिएगा। आप चाहें तो चिकन में भी बना सकते हैं। मुझे कई बार क्वेश्चंस आते हैं कि मैम हम ये चिकन में बना सकते हैं, आप ज़रूर बना सकते हैं। तो ट्राई करिए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care, bye.